हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का Life with Priyanka में। मैं हूं प्रियंका, आप सभी का बेहद स्वागत करती हूं। आशा करती हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आप लोगों के लिए मैं आज ये लेकर आई हूँ। यहाँ पे मैंने बनाया है एक पर्स। तो देखिए, आप सभी को अच्छा लगे, वीडियो में हमारा अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये प्यारा सा पर्स बनाया है। मेरा, मेरा मेकअप रखने के लिए मैंने बनाया है। आप चाहे तो इसमें मोबाइल भी रख सकते हैं, पैसे भी रख सकते हैं, पर मैंने इसे मेकअप के लिए बनाया है। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है, ये ब्लाउज लिया है। ये मेरा पुराना ब्लाउज था और मुझे बहुत टाइट हो रहा था, पर मैं मुझे इसकी आस्तीन बहुत ही अच्छी लग रही थी, तो मैंने सोचा इसे फेंकेंगे नहीं, इसे कैसे यूज करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे ले लिया है और अब इस इसकी जो आस्तीन है उसे हम निकाल लेंगे। सिलाई है, पक्की सिलाई है, तो अब हम इसे सुई इस, इसकी सहायता से इसे निकाल लेंगे। तो इसको मैंने पूरी सिलाई इसकी निकाल दी है। इसी तरह से दोनों की निकाल देंगे और यहाँ पे मैंने पूरी निकाल दी है, ये देखिए। अब इसे हम हटा देंगे। इसका ये बॉर्डर मुझे बहुत ही प्यारा लग रहा था, पर मन नहीं कर रहा था, पर इसे क्या करेंगे, इतना टाइट हो रहा था, तो मैंने सोचा इसे इसी तरह से यूज किया जाए। तो मैंने अब इसको मैंने 11 इंच के करीब काट लिया है। अभी तो फ़िलहाल ऐसे ही काटा है, फिर अच्छे से काटेंगे। तो यहाँ पे मैंने 11 इंच का काट लिया है। अब दोनों साइड निशान लगा लेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके से लगाया है और इस साइड भी लगा लेंगे। तो दोनों साइड मैंने निशान लगा लिए हैं। अब हम इसी पे कट कर लेंगे। और कपड़ा बहुत ज़्यादा मोटा है तो थोड़ा टाइट कट रहा था, तो आसानी से मतलब आराम से काटेंगे। और यहाँ पे इसे काट लिया है और इस साइड भी हम काट लेंगे। इसकी साड़ी बहुत ही प्यारी थी, पर ब्लाउज मुझे बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा था और ब्लाउज में इतनी जगह नहीं थी कि इसे खोल सके, इसलिए मैंने इसे इस तरह से यूज कर लिया है। पुराने जो ब्लाउज होते हैं आप लोग फेंका मत कीजिएगा, इसी तरह से कुछ ना कुछ बना लीजिएगा, क्योंकि इसके जो आस्तीनें होती हैं बहुत ही अच्छी होती हैं। तो अभी अ, अभी हम इसी के साइज की एक अब हम थोड़ा सा इसे अच्छे से फिनिशिंग देंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे आठ इंच के करीब, आठ इंच के करीब, आठ इंच के करीब इस निशान ला, लगा लेंगे। और बस चौड़ाई मुझे उतनी ही रखनी है जितनी रखनी थी, जितनी पहले रखी थी, और लंबाई में थोड़ा कम कर दिया है। और अब हम इसे भी काट लेंगे। वर्क बहुत ज़्यादा हैवी था, इस वजह से थोड़ा टाइट कट रहा है। और इस साइड भी हम काट लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से काटा है। अब हम ले लेंगे। और अब जो कपड़ा बचा था ये सही से कटा नहीं था तो उसे भी काट लेंगे। और अब हम ले लेंगे इसी के साइज की, ये मैंने पुरानी चैन रखी थी तो इसे ले लिया है। और ये थोड़ी बड़ी है पर हम इसको बाद में काट देंगे, अभी इस पे सिलाई रखते हैं। तो अब हम इसके ऊपर सिलाई रख देंगे और अच्छे से, ये देखिए अच्छे से इसे सिल देंगे। और इसी तरह से ये पूरा मैंने सिल लिया है। यहाँ पे कपड़ा की जो किनारी है बहुत ही ज़्यादा मोटी है तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी सिलने में, और इसे मैंने सिल लिया है। अब इसकी फिनिशिंग देने के लिए ऊपर से भी एक सिलाई लगा देंगे, जिससे क्या है ना चैन है अच्छे से बैठ जाएगी। और तो मैंने यहाँ पे इसे सिल दिया है। और अब इस एक जो पल्ला रखा है, जो आस्तीन रखी है, उसे भी हम इसी तरह से सिल लेंगे। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा। आप लोगों के सपोर्ट की मुझे सख्त ज़रूरत है। तो आप लोगों को अच्छा लगे तो ही लाइक कीजिए, तो ही सपोर्ट कीजिए, पर सपोर्ट कीजिएगा। और अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करिएगा, अच्छा या बुरा जैसा भी लगे पर कमेंट करके बताया ज़रूर कीजिएगा। अब जो बड़ी है चैन उसे हम काट देंगे। और चैन मोटी थी तो ये छोटी वाली कैंची से नहीं कट रही थी, तो अब हम इसे काट देंगे बड़ी कैंची से।
ये देखिए कुछ इस तरीके से काट दिया है। अब जो भी बड़ा पड़े, बड़ी पड़ेगी तो उसे भी हम बाद में निकाल देंगे। पूरा मैंने नहीं काटा है, नहीं तो उसकी जो जिप है वो निकल जाएगी। तो ऊपर से भी, इसमें भी हम ऊपर से फिनिशिंग देने के लिए एक ठो सिलाई ज़रूर रखेंगे, जिससे क्या अच्छे से चैन बैठ जाएगी। और अब हम इसे पलट कर सिलाई लगा देंगे इसमें। ये देखिए कुछ इस तरीके से पलटेंगे और बस दोनों साइड से लगा देंगे सिलाई। मेरी मशीन बहुत पुरानी है, इसलिए थोड़ा देर में सिलाई कर पाते हैं। और आजकल जो मशीन आती है और पैर से चलाने वाली आती है वो बहुत ही फास्ट चलती है और अच्छा रहता है सिलने में। पर ये हैंड वाली है तो एक हाथ से सिलना पड़ता है, एक हाथ से पकड़ना पड़ता है, तो थोड़ा तो टाइम लगता ही है। पर चलती बढ़िया है, बहुत पुरानी है पर चलती अच्छी है। आ, कम से कम इसे बीस साल हो गए हैं सिलाई सिलाई मशीन को, पर आज भी अच्छी ही चलती है। और हमने दोनों साइड से सिल लिया है। अब सिल देंगे नीच, नीचे साइड से जिस पे निशान लगा है, बस उसी पे हम रख देंगे मशीन। ये देखिए खूब मजबूती से सिल दिया है। अब इसकी जो चैन थी उसको खोल कर मैंने यहाँ पे जो कोने थे उसको एक इंच या आधा इंच के करीब, आप जितना चाहे उतना रख सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे आधा इंच के करीब, ये देखिए कुछ इस तरीके से आधा इंच के करीब सिलाई लगाई है दोनों साइड। ये देखिए कुछ इस तरीके से, और इसे एक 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 और सिलाई लगा देंगे, जिससे क्या है ना अच्छे से बैठ जाएगी और मजबूती रहेगी। तो दोनों साइड से मैंने दो दो बार सिलाई लगाई है और अब हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए जो सिला है उसे हम कट कर देंगे, क्योंकि बहुत ही मोटा है और इसे तो काटना तो पड़ेगा ही। ये देखिए अब हम इसे पलट लेंगे, देखते हैं कैसा बनकर रेडी हुआ है पर्स।
आप चाहे तो इसमें मोबाइल, पैसे कुछ भी रख सकते हैं, पर मैंने इसे अपने लिए यूज किया है क्योंकि मेरा मेकअप का सामान थोड़ा बिखरा रहता था ऐसे ही, तो मैंने सोचा इसमें रखने के लिए इसको बनाते हैं। और बहुत ही बैग प्यारा बैग बनकर रेडी हुआ है, ये देखिए, और फैंसी भी लग रहा है। आप घर में भी यूज कर सकते हैं, बाहर कहीं जाएं तो उसके लिए भी यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा बनकर रेडी हुआ। तो मैंने इसे अपने मेकअप के लिए बनाया है। आप चाहे तो आप चाहे तो मोबाइल, पैसा या कुछ भी रख सकते हैं। इतना अच्छा तो बना ही है और लग भी रहा बहुत अच्छा देखने में। और आप सभी को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए। और फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।